दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं, अपना अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर क्या किया दोस्तों, जाइए ना इसी वक्त मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ना, पैसा थोड़ी लगता है इस काम का। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे आप न्यूजीलैंड का ट्रैवल डिक्लेरेशन NZTD जिसको कहते हैं उसको आप उसके ऐप से कैसे कर सकते हो। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। बस एक बात क्लैरिफाई कर दूं कि मैं इमिग्रेशन कंसल्टेंट या गवर्नमेंट बॉडी नहीं हूँ, तो अगर आप इस वीडियो से कुछ ले रहे हैं तो मैं रिस्क पर ले रहे हैं। तो दोस्तों ये जो डिक्लेरेशन है जो कि अब ऑनलाइन है, पहले पेपर बेस्ड होता था, ये आप ऑनलाइन मैंने उनकी वेबसाइट पर जाके कर सकते हो या फिर आप उनके ऐप से कर सकते हो। दोनों बिल्कुल फ्री है, कोई फ़ी नहीं लगती इसमें। तो ऐप आपको फ्री में अवेलेबल है, आपके गूगल प्ले स्टोर पे भी है, एप्पल स्टोर पे भी है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लोगे। तब जब आप उसको ओपन करोगे तो आपको ये स्क्रीन आएगा। यहाँ पर जाकर दोस्तों आपको चाहो तो पॉलिसी पढ़ लोगे, नीचे जाके चेक बॉक्स आता है उसको चेक करना होता है और एक सवाल आएगा कि आप खुद के लिए कर रहे हो या दूसरों के लिए, वो करके ओके करना होता है। मैं दिखाता हूँ आप, ये देखिए दोस्तों। इसके बाद आप जैसे कर रहे हो तो आप सबसे पहले आपका प्रेफर्ड नेम पूछेगा, क्या ऑप्शनल है, ईमेल एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर। तो ये करके मैं आपको फिर आगे दिखाता हूँ। ये सेव आप कर लोगे। अच्छा, इसके बाद पूछा जाता है कि आप कैसे आओगे, एरोप्लेन से आओगे, क्रूज शिप से आओगे। तो जैसे आप एरोप्लेन से आओ तो एरोप्लेन पे क्लिक करो और डेट ऑफ अराइवल आप डालोगे और फ्लाइट नंबर सर्च करके उसको सेव कर देनी है। तो ऑफकोर्स मैं सबमिट नहीं करूँगा, मैं जैसे आपको दिखा दे रहा हूँ। तो मैं आपको अगले स्टेज में मिलता हूँ। अच्छा, इसके बाद पासपोर्ट डिटेल डालनी है दोस्तों। तो आप जो स्कैन your passport पे क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन आएगा कि आप अपना पासपोर्ट स्कैन कर लो, जिससे कि वो आपके जो इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ से उठा लें। आप वहाँ पर आपको मैनुअल का भी ऑप्शन आता है, देखो नीचे मैनुअली ऐड का भी आता है, आप चाहो तो मैनुअली भी ऐड करो। तो मैं बोलूँगा स्कैन कर लो, उसके बाद एक बार चेक कर लेना कि सही सही वो रीड किया है कि नहीं, ठीक है, क्योंकि AI में कभी कभी गलतियाँ हो सकती हैं। तो आपको बहुत बेसिक क्वेश्चंस डालने हैं और मैं ये सजेस्ट करूँगा पासपोर्ट से ये मैच कर लेना जो भी आप है। फिर कंटिन्यू एंड सेव करके आप आगे जाओगे। उसके बाद ये 5 सेक्शन आपको डिक्लेयर करने हैं: immigration status, purpose of travel, travel history, biosecurity, restricted item. एकदम ऑनेस्टली आंसर देना है दोस्तों, थोड़ा भी उल्टा पलटा हुआ आपको पेनल्टीज लग सकती है। कि आप कौन सा स्टेटस है उस पर आप क्लिक करोगे, जो भी आप क्लिक करोगे ऑप्शन उसके बेसिस पर आपसे फर्दर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे मान लो आप लास्ट वाला लेते हो, visa waiver and applying for visitor visa, तो उसके बाद में आपको इन्फॉर्मेशन देनी होगा, वहाँ करके सेव करना है। मैं वापस जाकर आपको दिखाता हूँ फिर बाकी सेक्शंस। पर्पस ऑफ ट्रैवल, क्यों जा रहे हो आप, न्यूजीलैंड में रहते हो, आप क्या परमानेंट रहने वाले हो, नहीं, आप कितने दिन रुकोगे, रीज़न क्या है, वो सब देना है पड़ेगा उसमें। इस तरह से आप इसको कर सकते हो। ट्रैवल हिस्ट्री, पिछले 30 दिन में आप कहाँ कहाँ किए हो इंक्लूडिंग इन ट्रांजिट, तो वो आपको डालना पड़ेगा।
बायो सिक्योरिटी आइटम, हाँ आप ये सब बहुत केयरफुली आंसर करना दोस्तों। प्लांट, फूड, क्या क्या आप लेके जा रहे हो उसके बारे में सवाल है, तो एकदम ऑनेस्टली डिक्लेयर करना दोस्तों, क्योंकि इस पर काफ़ी आपको अच्छी खासी पेनल्टी लग सकती है। रिस्ट्रिक्टेड मेडिसिन के बारे में पूछा जा रहा है, प्रोहिबिटेड को, टोबैको, सिगरेट्स, ये सब क्लियरफुली आंसर करना। तो ये सब करके फिर आप सबमिट कर सकते हो। तो ऐसे होता है दोस्तों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you.